गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम बीसीए में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में हम प्रोग्राम कैसे बनाते हैं सी में, ये हम सीखेंगे। How to create a program in C plus C language. तो सबसे पहले आपको मैं स्टार्टिंग से बता रही हूँ। सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने लैपटॉप पे जाकर एक सी प्लस प्लस का ये टर्बो सी प्लस प्लस आप डाउनलोड कर लेना। जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद ये आपको स्क्रीन पर एक आइकन दिखाई देगा, उस पर आप डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आपको एक ब्लू कलर की स्क्रीन दिखाई देगी, ये दिख रही है आपको। यहाँ से आप चाहें तो एक न्यू पेज ले सकते हैं, फाइल पर जाके न्यू करेंगे तो न्यू कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक प्रोग्राम राइट करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे आपको पता है, hash hash include hash include S T D I dot H dot H, enter दबाएंगे आप, सेम ऐसे ही टाइप करेंगे, hash include conio dot H, conio dot H, ठीक है। ये आपने दोनों फाइल इंक्लूड करी। इसके बाद क्या बनाएंगे आप, मेन फंक्शन, ठीक है। आप सबको पता है मेन फंक्शन बनाते हैं हम। मेन फंक्शन बनाया, इसके बाद एंटर किया, करली ब्रेसेस लगाया। अब जैसे हमको hello world प्रिंट कराना है, hello world प्रिंट कराने के लिए आप क्या करेंगे, प्रिंट एफ लिखेंगे। प्रिंट एफ आपको पता है प्रिंट एफ किस लिए यूज़ होता है, hello world, ठीक है। आप इसके बाद इसको ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, सेमी कोलन लगा देंगे, एंटर करा देंगे। और इसके बाद आप क्या करेंगे, गेट सी एच फंक्शन लगा देंगे।
Semicolon and curly braces close. इसके बाद आपको एक प्रोग्राम सेव करना है। तो सेव करने के लिए आप क्या करेंगे, फाइल पे जाएंगे, सेव पर लिखेंगे, यहाँ पर आपको फाइल नेम टाइप करना पड़ेगा। तो मैंने ये प्रोग्राम hello world का बनाया है, तो हेलो डॉट सी पी पी, ठीक है, आप ये एक्सटेंशन से ये सेव कर देंगे और ओके कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका प्रोग्राम सेव हो चुका है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया होगा hello dot C P P. अब इसको आपको रन कराना है, तो रन कराने का एक तो तरीका है, आप यहाँ जाइए और रन करा दीजिए, ठीक है, एक तरीका यह है। और एक कंपाइल करना, सबसे पहले आप कंपाइल करके देखना चाहते हैं तो अल्ट एफ नाइन कर सकते हैं, या कंपाइल पे क्लिक करेंगे तो आपको एरर फ्री, यहाँ पे कोई एरर नहीं आ रही है। पहले कंपाइल करके पता चल जाता है कि आपको कोई एरर नहीं आ रही है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हमको रन कराना है तो क्या करेंगे, रन पे जाएंगे, ठीक है, और फंक्शन शुड रिटर्न, अच्छा अच्छा यहाँ पे आप वॉइड लगा दीजिए, ठीक है, क्योंकि क्या है ना, मेन फंक्शन जो होता है वो नल वैल्यू को लेता है, इसलिए यहाँ पे वॉइड लगा लेना, ठीक है, एक कीवर्ड लगा दिया। अब आप कंपाइल करेंगे तो कोई एरर नहीं आएगी, ठीक है, आप कंपाइल करके देख लीजिएगा, एरर फ्री आ रहा है, वार्निंग ज़ीरो, एरर ज़ीरो। अब इसके बाद आपको रन कराना है तो आप रन पे जाएंगे और रन करा लेंगे। यहाँ पे आपने जैसे ही रन कराएंगे, देखो आपको स्क्रीन पर hello world प्रिंट करता हुआ दिखाई दे गया, ठीक है। तो हमने ये सिंपली आपको एक कंसेप्ट बताया है कि आप कैसे एक hello world का प्रोग्राम बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसको एंटर दबाएंगे तो आप स्क्रीन के बाहर आ जाएंगे। इसमें मैंने कुछ प्रोग्राम्स बनाए हुए हैं, वो मैं आपको दिखाती हूँ। मैं फाइल में जाके ओपन में जाऊँगी, ठीक है। ओपन में जाने के बाद मैं यहाँ पे कुछ प्रोग्राम्स आपको दिखाऊंगी। जैसे मैंने फैक्ट का एक प्रोग्राम बनाया है, तो फैक्ट जैसे ही मैं एंटर करूँगी, फैक्ट, अरे ये तो न्यू नाम से आ गया, ठीक है। ओपन में जाऊंगी, यहाँ पे मेरी सारी फाइल्स बनी हुई हैं। यहाँ पे आ, ये मैं चेक कर लेती हूँ, डॉट सी पी पी से बहुत सारी बनाई है ना, यहाँ पे सी पी पी एंटर, तो यहाँ पे देखो बहुत सारे प्रोग्राम्स आ गए, ठीक है, जो मैंने बनाए हुए ऑलरेडी। मैं add dot C P P जो है वो मैं ओपन कर रही हूँ, तो यहाँ पे मेरे को ऐड नाम का एक प्रोग्राम दिखाई दे रहा है। देखो, how to add two numbers in सी प्लस प्लस या सी प्रोग्रामिंग। तो मैंने क्या किया, हैश इंक्लूड लगाया, S T D I O dot H लगाया है, फिर उसके बाद मैंने लिखा है hash include conio dot H, ठीक है, फिर करली ब्रेसेस से क्रॉस कर दिया है, वॉइड मेन फंक्शन लगाया है, इसके बाद मैंने C L R S C R function लगाया है। इसके बाद मेरे को क्योंकि दो वेरिएबल का ऐड करना है तो मैंने एक दो वेरिएबल लिए ए और बी, और उसमें एक थर्ड वेरिएबल सी ले लिया है, जो आपको जिसमें आप ए प्लस बी की वैल्यू प्लस करा के स्टोर कराएंगे थर्ड वेरिएबल सी में, ठीक है। तो ये आपको प्रोग्राम दिया हुआ है। मैंने यहाँ पे प्रिंट एफ में लिया एंटर एनी टू नंबर, तो एंटर एनी टू नंबर ये मैसेज आपको स्क्रीन पे शो करता हुआ दिखाएगा। तो आप यहाँ पे स्कैन एफ से क्या करेंगे, उन दो नंबर्स को रीड करना पड़ेगा। तो आपको जैसे इंटीजर है तो हम क्या लगाएंगे, percent D, percent D, percent D, comma लगाया, M percent A, M percent B, C equals to A plus B कराया, सेमी कोलन लगा दिया। नेक्स्ट आपका प्रिंट एफ लिख लिया मैंने, the addition of two number. अब थर्ड वेरिएबल कहाँ जा रहा है, सी में, ठीक है, थर्ड वेरिएबल सी में जा रहा है तो उसको भी प्रिंट कराना पड़ेगा। तो आप परसेंट डी लगा देंगे। यहाँ पर एम परसेंट नहीं आता जब आप कोई आउटपुट ले रहे हो, ठीक है। जब आप इनपुट लेते हैं उस कंडीशन में एम परसेंट लगाते हैं, और अगर आप आउटपुट ले रहे हैं तो उस कंडीशन में एम परसेंट नहीं लगाते हैं। और गेट सी एच लगाया और सेमी कोलन लगा दिया। अब इसको रन कराते हैं तो अल्ट आप कंट्रोल एफ नाइन से डायरेक्टली रन करा सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरे को दो नंबर मांग रहा है, तो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी थ्री और फोर्टी फाइव मैंने एंटर कराया, इनका सम मुझे दे दिया सिक्सटी एट, ठीक है। तो सिक्सटी एट मतलब मेरा प्रोग्राम सही बना है और मेरा एडिशन भी सही हो रहा है, ठीक है। आपको ये प्रोग्रामिंग अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी तरीके से आपको घर पर भी अपने प्रोग्रामिंग बनानी है। और इसी तरीके से मैंने कुछ और कंसेप्टिंग प्रोग्रामिंग भी बनाई है इसके अंदर, तो आप चाहें तो उनको भी मैं आपको दिखा सकती हूँ। जैसे फाइल में जाएंगे आप, ठीक है, आप यहाँ पे ओपन में जाएंगे तो मेरे को बहुत सारे प्रोग्रामिंग बनी हुई है मेरे अंदर। इसमें मैंने बनाई हुई है, प्राइम नंबर का भी बनाया है, रिवर्स नंबर का भी बनाया है, हेलो का भी बनाया है, hello world प्रिंट करने का। अब मैं आपको एक और छोटा सा प्रोग्राम दिखा दे रही हूँ, स्वैपिंग ऑफ टू नंबर्स, ये ठीक है, ये मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ठीक है। ये मैंने फंक्शन के थ्रू बनाया है, ठीक है, ये फंक्शन के थ्रू बनाया है, तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ कैसे काम कर रहा है, ठीक है। स्वैपिंग करना है यहाँ पर हमको दो नंबर का, ठीक है। आप यहाँ चाहें तो इसके ऊपर एक कमेंट लाइन भी डाल सकते हैं, इसको एंटर करके नीचे ले लीजिए। यहाँ पे आप हैश एस्ट्रिक करके हैश एस्ट्रिक में डाल दीजिए, write a program to Swapping of two number, swapping of of two number. ठीक है, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्ट में लिख दिया है। ठीक है, इस कमेंट लाइन को क्लोज भी आप इसी तरीके से करेंगे, आप स्टार लगाएँगे और हैश लगाएँगे। ठीक है, क्योंकि क्या है, ये कमेंट लाइन होती है, नहीं तो ये प्रोग्राम के साथ रन होने लगती है। ठीक है, और आपका प्रोग्राम प्रॉपरली रन नहीं होगा, इसलिए आपको कमेंट लाइन के बाद हैश स्टार से स्टार्ट करना पड़ेगा और स्टार हैश से क्लोज करना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं आपको ये प्रोग्राम रन करके दिखा, पहले समझा देती हूँ कैसे होता है। Hash include S T D I O dot H लगाया, hash include conio dot H लगाया। मैंने यहाँ पर एक स्वैप नाम का फंक्शन बनाया है। ठीक है, वो कैसे काम करेगा वो मैं आपको बताती हूँ। मैंने इंट स्वैप नाम का फंक्शन बनाया है, C L R S C R function. Swapping करना है मेरे को टू वेरिएबल्स का और एक वेरिएबल मुझे और चाहिए जिसमें मैं उस वेरिएबल को डालूंगी तभी स्वैपिंग कर पाऊंगा। जब दो कंटेनर को, अगर मेरे को दो कंटेनर का आइटम को चेंज करना है, जैसे एक में दाल भरी है एक में चावल भरा है, तो मेरे को अगर उनमें से वो दाल और चावल के कंटेनर को चेंज करना है तो मेरे को एक थर्ड कंटेनर चाहिए होगा जिसमें मैं दाल और चावल थोड़ा सा सेव कर सकूँ थोड़े समय के लिए। तो मैंने यहाँ पे तीन वेरिएबल लिए हैं। देखो C L R S C R function लगाया, इंट ए बी सी ले लिया, प्रिंट एफ में एंटर टू वैल्यूज़ कर दिया, स्कैन एफ में percent D percent D A और बी को एम परसेंट से रीड कर लिया, सी इक्वल्स टू ए लिया। देखो ए की वैल्यू को मैंने डाल दिया सी में, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, फिर हमारा ए खाली हो गया तो बी की वैल्यू को डाल दिया ए में, तो ए में आ गई बी की वैल्यू, ठीक है। फिर जो हमारा सी में जो हमने ए को स्टोर किया था वो सी को डाल दिया मैंने बी में। तो इस तरीके से हमारे दोनों वेरिएबल क्या हो गए, आपस में आपस में इंटरचेंज हो गए। और ए बी की वैल्यू को मैंने, मैंने क्या किया, ए बी की वैल्यू को प्रिंट करा दिया, ठीक है। तो हमें स्वैपिंग ऑफ टू नंबर्स हमें मिल जाएंगे इससे, ठीक है। और रिटर्न करा दिया जीरो, क्योंकि रिटर्न जीरो इसलिए कराया क्योंकि हमने जहाँ पर हमने यहाँ पर आपको फंक्शन का, रिटर्न टाइप शो किया इंटीजर टाइप का, इसलिए मैंने वॉइड मेन फंक्शन लगाया इसके बाद, और स्वैप फंक्शन को यहाँ से कॉल करा दिया और गेट सी एच लगा के उसको वॉइड मेन में ही हमेशा फंक्शन की कॉलिंग होगी, ठीक है। अगर आप चाहें तो उसको रन करा के देख लीजिए। F nine no error free आ रहा है। टू नंबर्स मैं ले रही हूँ यहाँ पे, twenty three and fifty six. अब आप इसको एंटर दबाएंगे तो फिफ्टी सिक्स फर्स्ट आ गया और ट्वेंटी थ्री बाद में आ गया। तो इस तरीके से आपका swapping of two numbers with functions आपको मैंने यहाँ पे बता दिया है। Thank you. Next class में कुछ और प्रोग्राम डिस्कस करेंगे। Thank you so much.